एन्सीसी भरती में पूछे का प्राशन है सिलेक्शन सभी का होगा जो लोग तेजास एन्सीस अर्मिचनल पर रेगुलर क्लास कर रहे हैं और बताया तरीके फॉलो कर रहे हैं अभी जो आपका टेस्ट होगा तो यह फ्री क्विस्ट टेस्ट फस्ट होगा क्योंकि नॉर्माल सौ साही होगा आप मुझे कॉमेंट में बताएंगे और डेली अपना स्कूर बताएंगे फिर लाइफ क्लास में बताना किसका सौ में सौ साही हुगा फिर आप लोग को लाइप में लिया जागा ठीक मतलब वीडियो वाले क्लास में आप उसमें दिखेंगे भी फिर वीडि यहां पर सारे नोर्स फ्री ओफ कॉस्ट एंसी सी भरती का अब तक जितने कोशन कुछ है के सारे विलेवल है और यह जो कुछ टेस्ट है न सो नम्मर का है सौ कोशन थोरा टफ होगा तो कि बहुत कोशन मैंने आपको लाइब क्लास में नहीं पढ़ा है लेकिन इस साइट पर स इस्क्रिप्शन में वहाँ से ग्रूप जोएन कर लो कोई दिक्रत तो मैसेज करना 100 कोशन एक कोशन पर मात रहे 10 शेकंड का टाइम जोँगा चलिए फटा-फट टेस्ट शुरू करते हैं फर्स्ट कोशन है एंसी सी का फूल फर्म लिक है नेशनल क्रेडिट कोर नेशनल कै कर लेंगा आप शेकंड का बड़ा ब्रीज का दूसरा नाम क्या है गांधी शेतु विक्रम शीला शेतु रविंद्र शेतु या बोगी बिल ब्रीज टोटल जितने कोशन में आपको लाइब में भी पढ़ा दूसरा सेम कोशन आपके एकजाम में भी आएंगा और पहले भी एकजाम में पूछे जा चुके है और इंडिया में शेमता किसी भी स्टेट से हैं ओप्शन सी रविंद्र शेतु थर्ड एंसी सी का मोटो क्या है शा लेकिन जो मेरे पास पढ़ते हैं आपका स्पीड होना चाहिए बी होगा एकतार अनुसासन फोर प्रोजेक्ट टाइगर भारत में कब सुरू किया गया एक अप्रेल 1973 को एक जुलाई 1973 को शाथ अप्रेल 1973 को शाथ जुलाई 1973 को लेकर एक कितने हाई लेबल का कोशन पूछा तो शार्य आपको पढ़ने पढ़ेगे टोटल मेंने 2000 प्लस कोस्टन एविलेबल करा हैं जो अप तक एंची सी में पूछा है आप्सन भी एक अप्रेल 1973 को फीफ्ट एंची सी के जंडे में कितने रंग होते हैं दो रंग तीन रंग चार रंग पांच रंग आपको नाम भी पता होगा क्योंकि मैंने आपको पढ़ा दिया है क्लीन इंडिया डे किस डेट को शेलिबरेट किया जाता है गोड़ जोष अला टाइगर अफ दी तेज़स फैमिली डी होगा दो अक्रूबर को गांधी जी के जनम दिवस पे शेवेन एंची सी में कितने निदे साले हैं पंदरा शोला शत्रा अठारा अठारा हाउ मेनी डिरेक्ट रेट्स आर देरीन एंची सी क्या होगा और कोरेक्ट आंसर ऑप्शन सी शत्रा एट टोकियो अलम्पिक 2020 में किसने वेट लिफ्टर जीता निरच्चोपडा ने? मेराबाई चानू ने, भलवान सुसिल कुमार ने, पीविश इंदू ने, टोकियो अलम्पिक 2020 में किसने वेट लिफ्टिंग में मेडल जीता था जो भारतिय खिलाडी हैं कोरेक्ट आंसर ऑप्शन में मेराबाई चानू ने नाइन, एन्सीसी का हेड़ क्वार्टर कहां इस्तित हैं? कोलकत्ता, मुंबई, दिल्ली या बनाराश वेर इस दा हेड़ क्वार्टर ओफ एन्सीसी? बढ़िया गुड़ जोश कोरेक्ट आंसर ऑप्शन सी दिल्ली भारत के वर्तमान राष्ट्र पति कौन है? रामनात कोविंद, राजेंदर परसाद, दरपदी मुर्मू, परतिभापाटी फुई दप्रिजेंट प्रेसिडेंट आफ इंडिया भारत के वर्तमान राष्ट्र पति, आपको नाम पता होना चीए इनका नाम भी आपको पता होगा, मैंने पढ़ा दिया है C, DG, जिसका फुल फर्म, डिरेक्टर जनरल होता है 12, VAT का फुल फर्म लिके, वैलू एड़ेट टेक्सी, वैलू एड़ेट टेक्स, वैलू एड़ेट टेक्स, वैलू एड़ेट टेक्स फुल फॉर्म आफ वी एर टी अश्वेलिंग पर्फेक्ट रना चाहिए जिने नहीं याद है याद कर लेंगा और जिनका फर्स्ट टाइम आप तेज़ चैनल प्यार है चलना सब्सक्राइब करके बिले कमपेस कर देंगा और रेगुलर साम में आट बजे क्लास कीजेगा ठी कि अभी आपका स्कोरिंग कितना हो रहा कॉरेक्ट अंसरों का वैलू एरेट टैक्स ऑप्सन ली थर्टीर सीओ का फुल फॉर्म लीक है जो हमारे बटालियन के हेड होते हैं कमांडिंग ऑफिसर सेंट्राल ऑफिसर कमांडर ऑफिस सेंट्राल ऑफिसर आप भी जब इन्ची फॉर्टीन मैथमेडिकल डिजिनिंग है घर पे अच्छे से सॉल्व करना उन्नीस उन्तालीस उनाशी एक सबुन सट इसको सॉल्व करना दो सबुनीस तीन सबीस एक सबंठानवे या तीन सबुनीस इसके लिए आपको दूँगा 20 सेकेंड का टाम ठीक है रिजिनिंग है ज चलिए और चार सेकेंड गुड़ जोष वैसे इजी है मतलब दो से मल्टिप्लाई करना प्लॉस वन करना बहुत सीम्पल है तीन सबुनीस हो का ओप्सण डी फिप्टीन हम सब भारतिये हैं पंक्ति किस सॉंग का है जाना गणा माना का एंसी सी सॉंग का वंदे मात्रम का य कोस्चन का लेबल बहुत हाई हो गया है फाइनल सेलक्षा रिटेन टेस्ट पर ही होता है 100 का 100 कोस्चन का टेस्ट देना बी होगा एंसी सी सॉंग का और लास में बताना कितना से ही किया 16. शाइना नहवाल किस खेल से समंधित है टेबल टेनिस से फुटबॉल से क्रिकेट से या बैडमिन्टन से शाइना नहवाल रिलेटेड टू विच गेम चली फास्ट कॉरेक्ट आंसर ओप्शन डी बैडमिन्टन से 17 इलाहाबाद का नया नाम क्या है उत्तरकाशी परियाग राज इलाहाबाद या अलाहाबाद अभी इलाहाबाद का नया नाम क्या हो गया भरती में पूछा भी होगा परियाग राज 18 परधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहले किस राज़ी के मुख मंत्री थे बिहार के उत्तर परदेश के गुजराद के राजस्थान के 19 परधान मंत्री नरेंद्र मोदी परधान मंत्री बनने शपले किस राज़ी के मुख मंत्री हुआ करते थे 19 भारत वो पार्ट के बीच की शीमा को क्या करते हैं एलोसी रेड क्लिफ लाइन मैकमोहन लाइन एलेशी इंडिया और पाकिस्तान के बीच की जो रेखा है उसको किस नाम से बुलाते हैं शारे इंपॉर्टेंट कोश्चन है टोटल टेस्ट पूरा देना बी रेड क्लिफ लाइन 20 मोबाइल फोन का जनक कौन है निउटन अलेग जेंटर ग्राहम बेल गैलिलियो गैलिली या मार्टिन कूपर साव कोश्चन है देखता हूँ कल भी एगर टाइम मिलता है तो कल भी साव कोश्चन का क्विस्ट चेस्ट होगा आठ बजी कॉरिक डांसर ओप्संडी मार्टिन कूपर 21 21 एसलर का पुरा नाम डिको अभी इसका फूलफार से पूशता है जब आप न्सीस जॉएन के लेंगे आपको एसलर से ट्रेनिंग दी जाती है सर्फ लोड़े राइफल सेल्फ लोड राइफल सेल्फ लोड राइफल अपको एन शी सी में फायरिंग भी कराई जाती है रियल वाली गुलेट मज़ा आता है तो अच्छे से त्यारी किजिए सेलेक्शन कनफर्म होगा ओप्सर्डी सेल्फ लोडिंग राइफल 22 भारत में प्रथम बार रेल कब चलाई गई 16 अप्रेल 1857 को 18 जुलाई 1813 को 16 अप्रेल 1813 को 15 अगस्त अठार सुटावन को ये सारे कोश्चन अगर आप कॉरेक्ट आंसर आप्सान सी 16 अप्रेल 1813 को 23 आई सीसी का फुल फर्म लिक है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इंटरनेशनल क्रिकेट कोड इंडियन क्रिकेट काउंसिल इंटरनेशनल क्रिमिनल काउंसिल फुल फॉर्म आफ आई सीसी चली आंसर सभी काने चीए गुट जोश कोने टाइगर ऑफ्षाने इंटरेशनल क्रिकेट कांसिल 24 मैंटमेटिकल कोस्टे ने सौल करका बताना एक तिर्भूच के दो कोड़ नबे डिग्री और तीस डिग्री है तो तीसरा कोड़ बता साथ डिग्री शाट डिग्री असी या नबे 20 सेकंड का डायम दूंगा म मैंट के कोश्टन पर 20 सेकंड दूंगा ठीक है स्क्रीन सोट ले लो फिर घर पर अच्छे से सॉल्प करना इस सारे भरती में पूछे मैंट का कोश्टन भी पूछता है इन सीसी एक्जाम में चली और आठ सेकंड है जल्दी सॉल्प किजिए बच्चा वाला कोश्टन है पा टेलियो गेलिली ने या मार्डिन कूपर ने टेली वीजन का अविश्कार किस ने किया था 25 का क्या होगा कॉरेक्ट आंसर ऑप्शन भी अलेक्जेंडर गराहम बिल लें 26 से उडन सीख को किसके नाम से जाना जाता है मिल्खाशी को पिटी उशा मेजर ध्यांचन निरत चुपड़ा उडन सीख के नाम से किस व्यक्ति को जाना जाता है इस सारे नए कोश्टे ने जो हम लोग कभी स्कूल में पढ़ते नहीं और भरती में पूछा गया है यह होगा मिल्खाशी को 27 खटे फ़लो में कौन सा विटामिन पाया जाता है विटामिन डी विटामिन सी विटामिन बी या विटामिन ए खटे फ़लो में कौन सा विटामिन पाया जाता है गुड़ जोश Correct answer Option B vitamin C 28 JCO का full family के Junior commissioned officer Junior command officer Junior commissioner office Junior compromise officer Full form of JCO क्या होगा Correct answer Option Junior commissioned officer 29 Jain dharm के संस्थापक कौन थे महावीर अजीतनात संभावनात रिशबदेव Jain dharm की अस्थापना किसने की थी चलो भईया First Correct answer Option D रिशबदेव ने 30 संचार के छितर में नया नेटवर्क कौन सा आने वाला है 2G 3G 4G या 5G संचार के छितर में नया नेटवर्क कौन सा आने वाला है वैं कितना अच्छा कोशन कुछा D 5G 31 भारत और चीन का शीमा रेखा किस नाम से जाना जाता है LOC Red Cliff Line McMohan Line या LAC भारत और चीन का शीमा रेखा किस नाम से जाना जाता है Correct answer Option C McMohan रेखा 32 C.A.S का Full Form लिखे Confirmation of Acceptance for Studies Confirm of Acceptance for Studies Confirm of Acceptance for Studies Confirm of Acceptance for Studies Spelling परफेक्ट होना जीए Full Form of C.A.S ये सब काफी difficult full form है वो अच्छे से आद के लिजेगा Spelling Correct answer option B Confirmation of Acceptance for Studies 33 mathematical question है 9332-7113 प्लस यहाँ पर क्या होगा कि एक्वल टू 1440 होगा नी 1440 माइनस 1280 माइनस 1275 माइनस 1295 या 1280 20 से सेकेंड का टाइम दोगा और आप में से 99% बन दे यह प्लस माइनस वाले question में भी गलती करते हैं स्क्रीन सोट ले लो घर पे फिर solve करना और अभी 20 सेकेंड में आंसर बताईए ये भी भरती में पूछा गया है देखना कितने लोग गलत करेंगे घर पे solve करना फिर ये माइनस 1280 होगा ठीक है निगेटीव में होगा 34 कौन से दो देश पाक, इस ट्रेट से अलग होते हैं भारत और पाकिस्तान, भारत और चीन भारत और स्रिलंका भारत और नेपाल वह कौन से दो देश हैं जो पाक, इस ट्रेट, लाइन से अलग होते हैं मतरब उनके बीच से गुजरती है कौरेक्ट आंसर ओप्सन सी भारत और स्रिलंका 35 2022 कौमान वेल्थ ग्यंप्स में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं 22, 19 या 61 गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल की बात हो रही है वह भी कौमान वेल्थ ग्यंप्स में पॉलंपी की बात नहीं हो रही है तो ध्यान दीजीगा 2022 का पूछ रहा गोड़ जोश कौरेक्ट आंसर भी 22 गोल्ड मेडल काउंट करते रहाना कितना गलत कर रहो लास्ट में और स्कोर बताना कमेंट में 36, भारत की प्रथम आदिवास्टी महिला राष्टपती कौन है इंद्रा गांधी, परतिभाप आटील, सोनिया गांधी या दरबदी मुर्मू 37, भारत में मूल अधिकारों की संख्या कितने है 6, 8, 10 या 12 मूल अधिकार मूल अधिकार, शोट में बोला है मौलिक अधिकार को Total number of fundamental rights in India कितने है सबका perfect होना चीए बच्चा वाला कोश्चे ने 8, 6 मूल अधिकार 38, फूलो की गहाटी की से कहते है स्रीनगर को, जम्मू कश्मीर को, उत्राखंड को, हिमाचर पर्देश को फूलो की गहाटी की से कहते है 38 का क्या होगा 39, भारत और पाकिस्तान का बंटवारा कब हुआ 26 जिनवरी 1950 को 15 अगस्त 1947 को 15 अगस्त 1950 को 26 जिनवरी 1947 को इंडिया और पाकिस्तान का कॉलिजन कब हुआ सबका सही हो ना चीए जो लोग गलत करेंगा आपको मिलेगा पनिस्मेंट ओप्शन भी 15 अगस्त 1947 को 40, EVM का फूल फर्म लिखे Electronic Water Machine Electrical Water Machine Electronic Water Machine Electrical Water Machine Full form of EVM 40 का क्या होगा Option C Electronic Water Machine 41 20 जन संख्या दिवस कब मनाते हैं 11 जुलाई को 5 जुन को 14 नौंबर को 30 जुनवरी को World Population Day कब मना जाता है और पुरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जन संख्या किस देस की है इंडिया की याद रखिएगा Option 11 जुलाई को 42 भारत की जलपरी किसे कहते हैं इंद्रा गांधी को किरण बेदी को आरती साहा को या बीवी सिंद्रा गांधी को भारत की जलपरी किसे कहते हैं Question No.42 Correct answer Option C आरती साहा को 43 सूरे से कौन सा विटामिन सूरे परदान करता विटामिन D विटामिन C विटामिन B या विटामिन है मतलब सं लाइट से हमें कौन सा विटामिन मिलता है बहुती इजी और VBI कोस्चन है सबका परफेक्ट होना अची रोज सुबह सुबह लेते हो Correct answer विटामिन D आप्सन होगा 44 कम्प्यूटर का दिमाग किसे कहते हैं मोडेम को माउस को मोनिटर को या सीपीव को Which part of कम्प्यूटर is known as the brain of कम्प्यूटर चलो भाई या फास्ट कम्प्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है Option D सीपीव को 45 विटामिन A की कमी से कौन सा रगता है रतावंधी अशकरवी बेरी बेरी रेवीज Which disease cause due to lack of विटामिन A Correct answer Option E रतावंधी 46 वायू मंडल में कुल कितने ग्राव है 9, 5, 7 या 8 ग्राव वायू मंडल में कुल कितने ग्राव है 46 का क्या होगा Correct answer Option D 8 ग्राव 47 9 सेना दिवास खाली अस्तान को मनाया जाता है 8 अक्टूबर को 4 दिसंबर को 15 जनवरी को 5 सितंबर को 9 सेना दिवास किस डेट को मनाया जाता है 47 का क्या होगा Correct answer Option D 4 दिसंबर को 48 RBI के वर्तमान गवर्णर कौन है अमीद सा निर्मला सिता रमण रंजन को कोई शक्तिकांत दास Who is the present governor of RBI Question number 48 Correct answer Option D सक्तिकांत दास 49 इसने राजस्थाम रोयल्स ने बेंगलूरू चलेंजस ने 2020 में जो IPL हुआ था उसका फाइनल मैच इने ट्रॉफी किस ने जीता था किस टीम ने शभी का अंसर परफेक्ट होने चाहिए Correct answer option ने चेनने शुपर किंग्स ने अभी आपका 50 question हो गया और 50 question ने तो टेस्ट पूरा देना ठीक है और अपने friends को भी share कर देंगे 51 WTO का full firm निक है World Tradesman Organization World Trade Organization World Trade Organization World Trade Organization Correct answer Option B World Trade Organization 52 CPU का full firm निक है Central Processing Unit Central Processing Unit Central Processing Unit Central Process Unit CPU का full firm क्या होगा Option है Central Processing Unit अब इसमें देहां दे ये भी नया तरीका का 2023 में question पूछा Proof false NCC भरती में पहले कभी नहीं पूछता था राजनाथ सी भारत के रच्छा मंत्री है शही या गलत तो इसमें आप शही गलत comment में लिखना ठीक है 10 सेगंड का टाइम मिलेगा True or false राजनाथ सी इस दड़ डीफेंस मिनिस्टर आफ इंडिया True or false बहुत अच्छा तरीका है question का सही होगा 54 लदाग की रजधानी कहा है जम्मू, लेह, श्री नगर या काश्मीर Where is the capital of लदाग परफेक्ट होना चीए नया राज्य बना है न Good Josh Option B लेह 55 भारत का राफ्ट्री है फुल कौन सा है गुलाब, चमेली, गेंदा या कमल आंसर सभी के परफेक्ट होने चाहिए भारत का राश्ट्री है फुल, नेश्नल फ्लावर अफ इंडिया लॉलीपॉप को उस्चन है Option D कमल का फूल 56 सुन्दरवन डेल्टा किस राज्य में इस्थी थै 56 का क्या होगा Correct answer, option है पच्छी मंगाल में 57 भारत के वर्तमान सेना प्रमुख कोन है जनरल मनुद मुकंदरवान है श्री राजनाथ सी जनरल मनोज पांडे या श्री नरेंद्र मोदी प्रिजेंट आर्मी चीफ आफ इंडिया शबी का परफेक्ट होना ची एंडिया आपसे इंटर्वी में भी पूछेगा किसी भी विंग से हो तीनों का स्रेम होता है श्री योगा जनरल मनोज पांडे है 58 NCC की अस्थापना कभूई थी 16 जुलाई उनिस वर्तालिस को 16 अप्रेल उनिस वर्तालिस को 59 शारे जहां से अच्छा किस के द्वारा लिखा गया है मात्मा गांदी, शुभास चंद्रबोस, मुहमाद इकबाल या भगत सीम 59 का क्या होगा correct answer option C मुहमाद इकबाल 60 निम्बू में कौन से विटामिन पाया जाता है विटामिन D, विटामिन C, विटामिन B, विटामिन A निम्बू में कौन सा विटामिन पाया जाता है correct answer option B, विटामिन C 61. शियाचीन ग्लेसियर किस राज में इस्ति थै? उतराखंड में, जम्मू कश्मीर में, श्री नगर में या लदाक में शियाचीन ग्लेसियर किस राज में इस्ति थै? गुट जोश चलो वह या फास्ट Option D लदाक में 62 20 महिला दिवस कम मनाते हैं 8 March को 15 अगस्त को 2 अक्टूबर को यब 5 सितंबर को World Women's Day Celebrated on Which date? Question का label देख रहे हो ना Class regular कीजिएगा साम में 8 बजी बाकी information 8 बजी आपको बता देता हूँ लास्ट में फिर बता दूँगा कहां से पढ़ना है ग्रूप कहां से जोइन करना है Option है होगा 8 March को टेस्ट अभी पूरा देना 100 का 100 बिहार दिवस कम मनाते हैं 26 जन्वरी को 20 March को 22 March को यह 14 नॉमबर को On which date We celebrate बिहार डे जैसे आप जीस राजे से हैं तो आपके राजे में आपके राजे से पूछेगा मद्य परदेश दिवस राजस्थान दिवस आपको अपने राजे का पता होना चीए ठीक है तो बिहार दिवस 22 March को C होगा 64 पृत्वी के वायू मंडल की सबसे उपरी परत कौन सी है 64 का क्या होगा Option D बहिर मंडल 65 ऑक्सीजन की खोज किस ने किया था आइंस्टीन ने जोसेप प्रिस्टले ने निूटन ने या डेनियल रदर फोड ने ऑक्सीजन की खोज किस ने किया था Most VVI कोश्चन है शारे येकि भरती में पूछे के सारे ओरिजनल कोश्चन है B होगा जोसेप प्रिस्टले ने 66 वी स्वोग पर्यापरण दिवस कब मनाते हैं 21 जुन को, 15 जनवरी को, 8 अक्टूबर को या 5 जुन को On which date we celebrate World Environment Day Question 66 Option D 5 जुन को 67 37 B भारत ने फ्रानस से कौन सा लडाकु विमान खरिदा है? 30 लडाकु विमान भारत ने फ्रानस से कौन सा फाइटर जेड ? luger टांसर ओप्सन भी राफ ए लड़ा को विमार शिस्टी एट वर्ड वार तू कब वुआ था उनीचो चौदा में उनीचो अठारा में उनीचोंटालीश में या उनीचोंट पैतालीश में सेकेंड वर्ड वार किस यर स्टार्ट हुआ था लिखना पड़ेगा ठीक है कब वुआ था मतलब स्टार्टिंग यर लिखना टाइम आप दस सेकेंड का ही टाइम एक कोशन पर काउंट करके सी योगा उनीचोंटालीश में 69 हमारा श्रमिधान कब लाग वुआ था? 26 नॉम्बर 149 को 27 बारीए उनीचोंटार को 29 बारीए उनीचोंटार को ये 26 जिआ वनीचोंटार को लागू होना पूछरा कब बनकर रेड़ी हुआ अलग पोस्चन है लागू होना अलग पोस्चन है तो ध्यान से समझ के आंसर बताईएगा कोरेक्ट आंसर ओप्शन डी 26 जिनवरी 1950 को लागू हुआ था 70 DRDO का हेड़गवार कहा है डेंगलूरू में दिल्ली में मुंबई में या कोलकाता में वियर इस दा हेड़गवार ओफ डी आर डी ओ चलो भई आ सभी का आंसर परफेक्ट होना चीए सिलेक्शन कन्फर्म होगा क्लास कंटिनिव किजिएगा बी होगा दिल्ली में 71 DRDO की अस्थापना किस वर्षवी थी उनिस वर्षवी थी उनिस वर पैतालिस में निस सब आनसर आत्तर में या उनिस वर चैतालिस में वे न्माज DRDO इस्टेबलिश्ट थी 71 Correct answer option है उनिस वर अठावन में 72 International Crime को कौन देखता है सुप्रीम कोट International Criminal Court हाई कोट या नेशनल क्रिमिनल कोट इंटरनेशनल क्राइम को कौन देखता है कोस्चन नमर सेवंडीटू कॉरेक्ट आंसर आप्शन भी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोट 73 इउनेशको की अस्थापना को हुई थी 1945 में? 1879 में? 1947 में? या 1971 में? हुए नमाज इउनेशको इस्टेबलिश्ट 73 का क्या होगा? कॉरेक्ट आंसर आप्शन इउनेशको का हेड़क्वाटर कहां है? जापान में? बर्मिंगम में? इंगलेंड में? या पेरिशन में? यह सारे कोश्चन में कभी पढ़ाया जाता है? न जीके में न बुक किसी अस्कूल में? लेकिन यह सारे कोश्चन भरती में पूछे गए हैं तो बहुत डिफकल्ट हो गया था जीस टाइम पूछा था अभी अप लोग याद कर लेंगे डि होगा पेरिश में हैं? 75 हिंदी गरामर का कोश्चन है उचा गया मनूज का विलोम शब्द क्या है? अनूज दनूज राच्छश इती अपोजीट वर्ड बताना है हिंदी गरामर का मनूज का विलोम शब्द क्या होता है? अभी सिलेबर स्टाफ कर दिया है निव बरती का बी होगा दनूज 76 है डबल ए आई का फुल फर्म रिक है एयरफोर्स ऑथोरिटी ओफ इंडिया एयरपोर्ट ऑथर ओफ इंडिया एयरपोर्ट ऑथोरिटी ओफ इंडिया एयरपोर्ट ऑथोरिटी ओफ इंडिया फुल फर्म इस्पेलिंग आपको याद होना चीए तब ही आप सही कर पाएं डबल ए आई का फुल फॉर्म गुट जोस ऑप्शन सी एरपोर्ट अथुरिटी ओफ इंडिया 77 गोल घर का निर्माण किस ने करवाया था लॉर्ड मांट बेटर ने जॉर्ज गास्टी ने जवाहल अनलेहरू ने लॉर्ड कैनिंग ने गोल घर का निर्माण किस ने करवाया था चलो भी या फास्ट और आउप्शन भी जॉर्ज गास्टी ने 78 श्रम विधान में कितनी भसाएं हैं 121, 48 22 या 149 भसाएं मतलब टोटल कितने लेंग्वेज अपने कंसिसीउसन में जीने मानेता प्रापत है वह योगा श्रमिधान में कितनी भसाएं हो को मानेता प्रापत है भारत में 22 भसाएं सी योगा 79 रामण के पीता का नाम क्या था विसरवा, महारामण, कुम्ब करण या मेगनाथ वाट इस दा नेम आफ फादर आफ रामण ये भी क्वेशन बढ़ती में पूछा ओप्सन ए विसरवा 80 शिरी गनेश का विलम शब्द क्या है इति, इतिहाश, अंत या शमाप कोई काम मोलते हैं ना शिरी गनेश का ना मतलब सुरू करना तो शिरी गनेश का उल्टा शब्द, उपोजीट वर्ड कौं सा ओप्सन ए अंग्रेजी, उर्दू, हिंदी, संस्क्रीत भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी भासा बोली जाती है ओप्सन ए हिंदी 82, ईवपी में सबसे ज़्यादा दिन तक मुखमंत्री कौन रहा है यह गी अधित्यनात, अखिलेश यादव, राजनाची या मायाबाती Most VBI question, अच्छा question है आप जिस राजे से हैं तो आपके राजे में पूछ सकता है आपके राजे में सबसे ज़्यादी तक मुखमंत्री कौन रहा तो आप Google सर्च का खियात कर लेंगे EP में मायाबाती, D होगा 83, भारत के पडोसी देश कितने हैं, 8, 9, 10, 11 Total number of neighborhood countries of India तो टोटल भारत के पडोसी देश 9 है, आप्सन भी होगा 84, भारत में NCC की सुरुवात किस ने की थी? सुदर्शन फकीर ने, पंडित हिर्दयनात कुझरू ने करनल जीजी वेगू ने, लेफ्टिनेंट जनरल गुरुवीर पालसी ने Who has started NCC in India? Most VBI, NCC related जितने question हैं सारे Most VBI हैं क्योंकि इंटर्वी में ही पूछेगा, रीटेन ही पूछेगा आप्सन भी पंडित हिर्दयनात कुझरू ने 85, वर्ल्ड वार फर्स्ट कब हुआ था? यहीं, प्रतम विस्वीद, 1914 में 1918 में, 1949 में या 1945 में वर्ल्ड वार फर्स्ट कब हुआ था? 85 का, क्या होगा? आप्सन ने, 1914 86, हमारा श्रम विधान कब लागू हुआ था? 26 नमबर, 1949 को 26 जनवरी,1949 को 26 नमबर,1950 को यह 26 जनवरी,1950 को मिस्टेक से कोश्टन रिपीट कर गया तो सभी का परफेक्ट होना ची, टाइम 10 सेगंडी सारे कोश्टन पर मिलेगा गुर्जोष, चलो फास्ट आप्सन डी 26 नमबर,1950 को 87 मैंक मोहन लाइन बाउंडरी, कौन-कौन से देश के बीच में पढ़ती है? नेपाल और भारत के? भूटान और भारत के? मैमार और भारत के? मैंक मोहन लाइन बाउंडरी, कौन-कौन से देश के बीच में पढ़ती है? अभी के क्लास में पढ़े थे, ठीक उसका उल्टा करके पूछ दिया है? तो चीन और भारत के बीच, डी होगा 88 फादर ओफ इंडियन मिसायल टेकनोलोजी किसे करते हैं? एस किरनकुमार, डॉक्टर एपी जब्दुलकलाम, राकेश के जाएं, वेंका ट्रमा रामा कृष्णम को फादर ओफ इंडियर मिसाल टेकनोलोजी यानि भारत के मिसाल टेकनोलोजी के पीता किसे करते हैं इनकी वज़सी भारत मिसाल संपन्देश है भी होगा डॉक्टर एपी जब्दुलकलाम को 89 पारा ओलम्पिक खेल 2020 किस सहर में हुआ था माल्दी में मुंबई में लंदन में या टोकियो में पारा ओलम्पिक खेल 2020 किस सहर में हुआ था 89 का क्या होगा Correct answer Option D टोकियो में 90 काजिरःंगा नेष्नल पार्ग भारत के कौन से प्रदेश में ही श्तित है आशनम में », गुजरात में, उत्दर प्रदेश में, या मेघाले में काजिरंगा नेशनल पार्क भारत के कौन से परदेश यानी राज्य में इस्थी थे परदेश राज्य को बोलते हैं ठीक है तो आप्शने आश्राम में इस्थी थे 91 इनाइटेड नेशन का सेक्रेटरी जनरल कौन है कितना हाई लेबल कोशन कुछ दिया बान की मून कोफी अनना एन्टोनियो गुटेरेश बुत्रस घाली इनाइटेड नेशन का सेक्रेटरी जनरल कौन है कौरेक्ट आंसर आप्शन सी एन्टोनियो गुटेरेश 92 हीरा कुंड बान्ध किस नदीपर बना है गंगा नदीपर, यहुना नदीपर, ब्रह्पुत्र नदीपर या महा नदीपर हीरा कुंड बान्ध किस नदीपर बना है 92 का क्या होगा कौरेक्ट आंसर आप्शन डी महा नदीपर 93, एर फोर्स का मोटो क्या है तच असकाई विथ गलोरी टच असकाई विथ गलोरी टच असकाई विथ गलोरी अस शर्विस बीफोर सेल्फ एर फोर्स का मोटो पताओन ची आपको तीनों सेना का पताओन ची कौरेक्ट आंसर आप्शन बी टच असकाई विथ गलोरी 94, शंगम कहा लगता है लखनव में, इलहाबाद में, जबलपुर में या आगरा में शंगम कहा लगता है 94 का क्या होगा चली फास्ट ओप्शन भी इलहाबाद में 95, 2021 ओलमपिक में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते एक गोल्ड मेडल, पांच गोल्ड मेडल, शाथ गोल्ड मेडल या दस गोल्ड मेडल 2021 ओलमपिक में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते ओप्शन ए एक गोल्ड मेडल 96, वीश्व योग दिवस कब मनाया जाता है पांच जुन को, पंदर अगस्त को, 21 जुन को या 26 जुनवरी को और चार कोश्चन है टेस्ट पूरा देना और लास्ट में कमेंड करके बताना कितना सही किया और विनर कोन है शी होगा 21 जुन को, वैसे तो उमीद नहीं अभी कि आप में से किसी का भी 100 में 100 सही होगा क्योंकि बहुत कोश्चन आप लोग पड़े नहीं है 97, वीशम सब्द चुने, सूर्य, बूध, फृत्वी या विर्यस्पति तो आज आप लोग टेस्ट दे रहे हैं, फिर दो दिन बाद मैं आपके ग्रूप में फिर से वीडियो भेज दूँगा टेस्ट देना, फिर नेट्श दो दिन बाद, जिस दिन आपका 100 में 100 सही होगा, मुझे बता दीजिएगा आप सबको वीडियो कॉल पे, जूम एपके थूरू लिया जाएगा, लाइब में, फिर आपका वीडियो अप्रोड होगा यह होगा सूर्य, 98, सबसे उचे परवत की उचाई कितनी है, 8,848 मीटर, 8,800 मीटर, 8,040 मीटर, या 8,868 मीटर मतलब पूरी दुनिया की सबसे उचे परवत की उचाई, क्या होगा गुट जोष, कॉरेट आंसर, ओप्शन है, 8,848 मीटर, 99, नेवी का मोटो क्या है, एक तावर अनुसासन, सर्विस बिफोर सेल्फ, समुद्र के देवता हम पर क्रिपा करो, या मृतु तक करतावे इंडियान नेवी का मोटो क्या है, कॉरेक्ट आंसर, ओप्शन सी, समुद्र के देवता हम पर क्रिपा करो, क्यों लोग पानी हो जाते हैं इसलिए, लास्ट कोश्चन नमर हंडेड, इस स्क्विस टेश्च का लास्ट कोश्चन है सब का सही होना जी, भारत का राष्ट गान यहनि National Anthem of India, कितने सेकंड में गाया जाता है, पचास सेकंड में, पचपन सेकंड में, अंठावन सेकंड में या बावन सेकंड में, अभी आपको मैं बताऊंगा कहां से पढ़ना है, ग्रुप कहां से जोईन करें, तो सब लोग वेट करेंगे, और अपना अस्कोर भी तो मुझे नहीं लगता कोई होगा इसका सौ में सब सही होगा आपका आउट आफेंड़ कितना स्पोर जल्दी से कमेंट की leaked comment करना लाइब में इन टीक पिसर मेरा इतना सही है नेक्स्ट आपका quiz test 2 होगा कल साम में सेम टाइम आठ बजी शुरू हो जाएगा आपको सारे notes free of cost इस website पर इमिलेंगे तो आप Google पर सर्च करेंगे www.tejasnccrmy.com यहां से पढ़ के आना और प्लेयर स्टोर से Tejas NCCRmy आया पर भी डाउनलोड कर लेंगे यहां पर आपको थोड़े दिनों बाद online quiz test भी अबिलेबल होगा और telegram group जान कर लेंगे और फिर आज आपने test दिया 100 questions अपने दोस्तों को share भी कर देंगे और comment सब लोग करना test कैसा लगा comment करका बताना कि मजा आया कि नहीं आया फिर दो दिन बाद आप test देंगे जीच दिन आपका 100 सही होगा मुझे comment करेंगे और telegram पर message करेंगे यह Instagram पर कि सर मेरा 100 में 100 सही है फिर आपको मैं जूम आपके थूर लाइब में लूँगा ठीक है सबको तो मिलते हैं next कल साम में 8 बजी quiz test second में चैनल सब लोग subscribe कर लेंगे वीडियो लाइक कर देंगे और comment करका बताना कितना सही किया और वीडियो को share भी कर देंगे अभी के लिए तना ही शवी को बेश्ट अपलाग धन्यवाद जय हिन